लाइट्स वगैरह की दिक्कत होती हैं, ठीक है, उनके वहाँ लाइट वगैरह चली जाती थी या कुछ प्रॉब्लम हो जाती थी, खाना वगैरह नहीं सही रहता था, ठीक ठाक रहे, रूम उतना बढ़िया नहीं चाहिए। और मेरे को कोई ओनर पैसे नहीं दे रहा है, कोई पैसे नहीं, मेरे रूम में रूम रेंट में भी कोई कमी नहीं है, वही।
तो हाँ, कैसे हो सारे, स्वागत है नए व्लॉग में। आज के इस व्लॉग में पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पूरा रिव्यू करने वाले हैं। ये लेट आ गई वीडियो थोड़ी, आ, कुछ ज़्यादा दिन हो गए हैं, बट लगे हुए थे उस चीज़ में और थोड़ा सा टाइम लग गया उसको सेटअप करने में पूरे चीज़ों को, और पूरा फूड का रिव्यू करने वाले हैं इस पर्टिकुलर pg के जो pg है, और कंपेयर करने वाले। लास्ट में मैं कंक्लूजन एक देने वाला हूँ कि आपको इस pg में आना चाहिए नहीं आना चाहिए। मेरे को कोई पैसे नहीं मिल रहा है ओनर की तरफ से, कुछ नहीं मिल रहा है, मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है। मैंने खुद से जो मेरे को समझ में आया वैसे मैंने फ़ोटो खींच के वीडियो बना के मैंने सारा खाना आपको दिखाया है, ठीक है, हर एक दिन का खाना। हो सकता है एक आध स्किप हो गया हो तो वो भी मैं बता दूंगा क्या मिलता है, इतना तो भरोसा कर सकते हो, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में मिलने वाली है, देखने को मिलेगी क्या मिलता है खाने के लिए, क्या मिलता है, क्या मिलता है, ठीक है। तो comment ज़रूर कर देना सपोर्ट करने के लिए वीडियो को, प्लीज़ यार लाइक कर देना यार वीडियो को, लाइक नहीं करते हो तो लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। तो चलते हैं एक एक करके स्टार्टिंग से लेके एंड तक खाने का पूरा रिव्यू करते हैं, एक एक दिन का बताऊँगा किस समय क्या खाना मिलता है, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए। अगर आप bangalore आ रहे हो तो एक एक्सपेक्ट कर सकते हो किस टाइप के pg में रहना चाहिए, किस टाइप के pg में नहीं रहना चाहिए, और लास्ट में कंक्लूजन जरूर मिलेगा। तो comment जरूर कर देना, लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ऐसे कंटेंट्स आपको मिलते रहेंगे आगे और सपोर्टिव कंटेंट्स भी मिलते रहेंगे। अगर आप मेरे को नहीं जानते हो, मेरा नाम है Anurag, I am a software developer at Mphasis, basically a data engineer at Mphasis. तो वो सारी चीज़ें हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलो चलते हैं, दिखाते हैं ये करके, चलो।
तो हाँ, आखिरकार ये वीडियो बन रही है। एंड पहली बात तो सॉरी सबको कहूँगा बिकॉज थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग गया, बिकॉज pg वाली वीडियो काफ़ी समय पहले आई थी, उसके बाद एक वीडियो डाली, उसके बाद फिर ये वीडियो फूड pg के लिए ऊपर ऊपर आ रही है। और मैंने सारी फ़ोटोज़ ले ली हैं, लाइक थोड़ा टाइम लगा फ़ोटोज़ लेने में बिकॉज स्पेसिफिकली कई लाइक थोड़ा बहुत ब्रेक हो जाता है या कुछ हो जाता है, तो time issues and many things are there, so sorry for that. और आज हम लोग बात करने वाले हैं सारे pg के फूड के बारे में। मैंने फ़ोटोज़ वीडियोज़ जो मेरे को बनता था मैंने ले लिया है फ़ोटो खाने का। अगर कोई मिस होगा तो मैं वो मुंह से मतलब बता दूंगा, इतना तो आप भरोसा कर सकते हो। इफ लाइक बिकॉज मैक्सिमम खाने का फोटोज़ है लाइक मंडे ट्यूसडे के हिसाब से। दोपहर का खाने का फोटो आपको नहीं मिलेगा बिकॉज मैं दोपहर में रहता नहीं हूँ, बेसिकली ऑफिस में रहता हूँ, इस वजह से दोपहर में वहीं पर खाना होता है, यहाँ pg में नहीं होता है। तो सारी चीज़ें हम लोग दिखाने वाले, आपको स्क्रीन पर सब कुछ लाइक फोटो वीडियोज़ साइड में कहीं पर स्क्रीन पर दिखेगा, मेरे सामने ही आपको दिखेगा, तो वो चीज़ आप लोग समझ जाना कि ये खाना है, ये खाना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ हम लोग देखने वाले हैं दैट इज़ मंडे. मंडे से शुरू करते हैं। पहले मंडे को क्या मिलता है? मंडे को नॉर्मल सुबह जो है नॉर्मल एक पराठा मिलेगा, normal without stuff plain paratha, और आलू की सब्जी रहती है। आलू मटर रहेगा कभी कभी, कभी कभी आलू बस रहेगा, तो वो डिपेंड करता है, ठीक है, वो अलग अलग अपना रूटीन के हिसाब से।
और मैं कोई एकदम एक्स्ट्रा कुछ नहीं बोलने वाला हूँ, मैं नॉर्मल अपने हिसाब से like I will be expressing कि हाँ मेरे को कैसा लगा, बिकॉज मैं यहाँ पे लाइक bangalore में रहा है, हैदराबाद में मैं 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 रहा हूँ और भी पीजीज़ वगैरह में, हॉस्टल वगैरह में रहा हूँ, तो मेरे को थोड़ा पता है कि हाँ क्या चीज़ें हैं, कैसा खाना मिलता है, क्या कंपेयर कर सकते हैं, नहीं कंपेयर कर सकते, एक ऑनेस्ट रिव्यू है, ठीक है। फिर आ, रात में क्या मिलता है, रात में कभी राजमा मिल सकता है, कभी एक राजमा से छोटा एक दाल टाइप का होता है वो मिल सकती है, ठीक है। रोटी रहता है, चावल रहता है और राजमा रहता है, ठीक है। तो बेसिकली ये है चावल, रोटी, राजमा, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, और टेस्ट वगैरह काफ़ी सही रहता है, मेरे को टेस्ट बहुत अच्छा लगा बिकॉज pg के हिसाब से तो बहुत अच्छा है। लाइक मैं दूसरे पीजीज़ में भी रहा हूँ, दूसरे पीजीज़ में मैंने देखे हैं हिसाब, इतने ख़राब हिसाब, इतने ख़राब हिसाब, लाइक पानी की सब्जी, अरे यार सांभर की जगह बस पानी पानी रहेगा, उसमें दो चार उबली हुई सब्जी पड़ी रहेंगी, तो ऐसे नहीं होता। यहाँ पर खाना ठीक बनता है, मेरे को सही लगता है। दोपहर में भी आई डोंट नो, अगर मैं, मैं मैंने एक दो लोगों से पूछा है, नॉर्मल नॉर्मली खाना मिलता है, दाल चावल हो गया या कुछ ऐसा हो गया, ठीक है, वो मिलता है सांभर वगैरह। तो फिर उसके ट्यूसडे को ट्यूसडे को इडली और आ, इसकी मूंगफली की चटनी रहती है, मूंगफली की चटनी और इडली रहती है, तो इडली का टेस्ट भी सही रहता है। और रात में हमें मिलता है दैट इज़ एक पत्ता गोभी की सब्ज़ी रहेगी, उसके बाद दाल रहेगा, चावल रहेगा, उसके बाद रोटी रहेगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहती है। दाल हो गया, उसके बाद नॉर्मल दाल का टेस्ट अच्छा रहता है, लाइक किसी दिन भी दाल बनती है तो मेरे को सही लगता है, बिकॉज पत्ता गोभी बेसिकली मैं बहुत ज़्यादा खाता नहीं हूँ, तो मैं दाल से खा लेता हूँ, ठीक है। तो हो सकता है अगर आप भी नहीं खाते हो नॉर्मल खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है ये वेडनेसडे का। वेडनेसडे को क्या मिलता है, वेडनेसडे को दो ऑप्शंस आपके पास रहते हैं। वेडनेसडे को पहली चीज़ तो आपको मिलेगी, ये क्या नाम है, अगर आप वीडियो दिख रहा है आपको तो पहली चीज़ आपको मिलेगी जो कि है उपमा, उपमा के साथ चटनी रहती है जैसे देख पा रहे हो। और दूसरा रहता है हमारा ये उपमा है, बेसिकली नॉर्मल सा, ठीक है, सही रहता है। उपमा तो मेरे को अच्छा नहीं लगता है, बट मेरे को यही हिसाब सही लगा कि उपमा के साथ एक और चीज़ रखते हैं जो कि है पोहा, ठीक है। तो मैं कैसे खाता हूँ, मैं नॉर्मल इसको ले जाता हूँ, जैसे ये पोहा, ये ये उपमा हो गया और ये पोहा हो गया, ठीक है। उसके बाद मैं इसको <laughs> नॉर्मल अपने प्लेट में लेके आया और गर्म करने का हिसाब वहीं रहता है, लाइक ओवन वगैरह रखा रहता है वहीं पर, माइक्रोवेव ओवन जो कहना कह दो वो रखा रहता है, उसी में नमकीन वमकीन डाल के मैं गर्म करके खाता हूँ, ठीक है। ऐसे करके रूम पर ला के आराम से खाते हैं बैठ के, ठीक है। उसके बाद वेडनेसडे को दोपहर दोपहर का एज़ यूजुअल मेरे को पता नहीं है बिकॉज मैं दोपहर में रहता नहीं हूँ, तो खुद से लाइक मैंने पूछा तो है नॉर्मल, तो बताया ना रोटी सब्जी या दाल चावल जो जो मिलना है, दाल चावल बेसिकली चावल ही मिलता है, तो वो है। नेक्स्ट थिंग वेडनेसडे को वेडनेसडे को हमें क्या मिलता है, वेडनेसडे को मिलता है नॉर्मल राइस और ये दैट इज़ छोला और रोटी, पराठा टाइप का रहता है, रोटी नहीं पराठा टाइप का रहता है, सिंपल प्लेन पराठा, तो वो भी सही लगता है। लाइक खाने वाने का हिसाब सही है। जो मेरे को छोला है ना, छोला का टेस्ट बहुत अच्छा लगा, छोले का, राजमा का, ये कोई भी सब्जी लोग बनाते हैं टेस्ट काफ़ी सही रहता है, ग्रेवी वगैरह अच्छी रहती है, मसाले हिसाब से पड़े रहते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है। कई खाने में पड़े भी रहते हैं वो भी बताएंगे, तो ऑनेस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, उसके बाद सुबह थर्सडे को, थर्सडे मॉर्निंग हमें क्या मिलता है, और वेडनेसडे की रात को इसके साथ अंडे भी मिलते हैं, दैट इज़ वेडनेसडे को जो उबले अंडे मिलते हैं, जो अपना ये है छोले के साथ, वेडनेसडे को सुबह रात में अपने को मिलते हैं उबले अंडे। तो उबले, मैं वैसे वैसे तो प्योर वेजिटेरियन हूँ, पहले नहीं था, वो भी स्टोरी कभी बताई जाएगी, पहले नहीं था, अब मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ, लाइक डेढ़ साल के आसपास हो गए हैं। तो वही चीज़ है, मैं अंडा नहीं लिया, लेकिन उबले अंडे रखे रहते हैं, यू कैन टेक लाइक एक दो तीन जितना खाना खा सकते हो, बहुत ज़्यादा भी नहीं कि हाँ दस दस खा रहे हो, दस दस नहीं अलाउड रहते हैं, pg है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग यहाँ पे वो है थर्सडे मॉर्निंग का। थर्सडे मॉर्निंग का मिलते हैं पूड़ी और सब्ज़ी, आलू मटर की सब्ज़ी हो सकती है, आलू की सिंपल सब्ज़ी हो सकती है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, दैट इज़ पूड़ी। पूड़ी भी सही रहती है, घर कभी कभी गर्म पूड़ी भी मिल जाएंगी आपको अगर टाइम से जाओगे। टाइमिंग्स बेसिकली क्या है, सुबह मेरे को लग रहा है साढ़े सात से लाइक दो घंटे ढाई घंटे का टाइमिंग है, तो वो सही रहता है, ठीक है, हिसाब से अपने खा सकते हो। रात को मिलता है, रात को बस चावल मिलते हैं थर्सडे को। थर्सडे को ये फ़ोटो देख पा रहे हो जैसे आपको लेमन राइस मिलेगा। लेमन राइस का टेस्ट मेरे को बहुत अच्छा लगता है, लाइक मेरे को पर्सनल भी है कि हाँ मेरे को फ्राइड राइस वगैरह या लेमन राइस वगैरह, बिकॉज मैं राइस ज़्यादा खाता हूँ एज़ कंपेयर टू रोटी, ठीक है, बिकॉज अपन है यूपी से, ठीक है, गोरखपुर से बेसिकली, यूपी बिहार वाले हमारे दोस्त हमारे यार सारे ऐसे ही हैं, ठीक है, लाइक हमारे यहाँ चावल ज़्यादा प्रेफर्ड किए जाते हैं, रोटी भी रहती है बट चावल के बिना खाना खाता ऐसे नहीं माना जाता है खाना हो गया, ठीक है। ठीक है। उसके बाद फिर एक लेमन राइस रहेगा, लेमन राइस का टेस्ट मेरे को बहुत सही लगता है। उसके बाद फिर एक फ्राइड राइस रहेगा, दो टाइप के राइस रहते हैं, दो टाइप के राइस रहते हैं और एक आलू की सब्ज़ी, आलू जैसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी है, ठीक है। उसके बाद क्या रहता है, थर्सडे के बाद फिर आता है अपना ये फ्राइडे। फ्राइडे की सुबह क्या मिलता है, फ्राइडे की सुबह जो नॉर्मल एक डोसा रहता है वो मिलेगा आपको। नॉर्मल डोसा मतलब उसके अंदर स्टफिंग वगैरह नहीं रहती है, नॉर्मल सा डोसा रहता है और उसके साथ चटनी, मूंगफली की चटनी हो सकती है या चने की चटनी बनाते हैं लोग, नारियल की, किसी चीज़ की चटनी हो सकती है, वो कोई स्पेसिफिक नहीं है, वो डिपेंड करता है, कभी कभी चेंज होता है, कभी कभी स्पेसिफिक रहता है, उतना मैंने अभी तक ध्यान नहीं दिया वैसे। फ्राइडे को रहता है दैट इज़ डोसा, उसके फ़ोटो नहीं मेरे पास। फिर फ्राइडे की रात में आपको ये मिलेगा जो कि कभी बैगन हो सकता है, कभी पत्ता गोभी हो सकता है, किसी के देखो हर दिन तो अच्छा खाना मिलना इम्पॉसिबल है, उतना तो घर पे भी नहीं मिलता है, ठीक है। बट ये कहूँगा दाल सही रहती है, चावल सही रहते हैं, रोटी सही रहती है, ठीक है। तो आप अगर आपको सब्ज़ी नहीं सही लग रही है तो आप रोटी और उसके साथ खा सकते हो आराम से, उतना कोई झंझट नहीं है, ठीक है। तो आप लोग मांग रहे थे वीडियो, तो हम अपने एक्सपीरियंस के साथ, मेरे को काफ़ी टाइम हो गया, लाइक अबाउट ढाई महीने से ऊपर हो चुके हैं, तीसरा मंथ चल रहा है अभी, ठीक है। तो मेरे को सही लगा pg, लाइक हिसाब सही लगा, खाने पीने का हिसाब सही लगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखो थोड़ा कॉस्टली तो है as compare to different PGs, but आपको बाहर का खर्चा नहीं लगेगा, क्योंकि आप बाहर पीजीज़ में रहोगे ना तो उसका बाहर का खर्चा है, लास्ट में डिस्कस करते हैं इस बात को, ठीक है। तो दाल चावल और नॉर्मल ये रहता है। आ, मेरे को लगता है फ्राइडे को शायद रोटी नहीं रहती है, I am not confirm, Friday को शायद रोटी नहीं रहती है, ठीक है। और सैटरडे की सुबह क्या मिलता है, सैटरडे की सुबह जब आप जाओगे तो सैटरडे की सुबह आपको मिलेगा दैट इज़, जैसे देख पा रहे हो उपमा रहता है, दो ऑप्शन रहते हैं, उपमा रहेगा और चाउमीन रहेगा, that is chowmein noodles जो कहना कह दो तो वो रहता है, ठीक है। टेस्ट ठीक रहता है, मैंने नूडल्स खाए थे वो ख़त्म ही हो गया था, जैसे देख सकते हो वीडियो में।
ख़त्म ही हो गया था मतलब पूरा, तो मैं लेट गया था, बेसिकली लेट हो गया था उस दिन, तो उसी वजह से पूरी वीडियो सही से नहीं दिख रही है, थोड़ा ही चाउमीन बचा हुआ है तो वही है। नेक्स्ट थिंग, फिर रात में, सैटरडे की रात में आपको मिलता है नॉर्मल सा, दोपहर में भी, दोपहर में नॉर्मल आलू की सब्ज़ी, एक चिप्स रहेगा, चिप्स टाइप का रहेगा और भुना हुआ वो रखा रहेगा वहीं पे, और अपने को चावल मिलेगा, रोटी रहेगी और सब्ज़ी रहेगी, ठीक है। तो ये ऑप्शंस रहते हैं। और रात में बस फ्राइड राइस रहता है, उसकी मेरे पास फ़ोटो नहीं है, सैटरडे संडे की मेरे पास बेसिकली बस सुबह की फ़ोटो थी और कोई फ़ोटो नहीं है सैटरडे की, और यही है। रात के समय आपको मिलता है, I think so, I think so नहीं, मतलब रात के समय आपको मिलता है, हाँ तो सैटरडे की रात को रहता है नॉर्मल एक बस फ्राइड राइस रहेगा और सब्ज़ी रह सकती है चा या चटनी रह सकती है, डिपेंड करता है, ठीक है। तो बस फ्राइड राइस मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, बस फ्राइड फ्राइड राइस रहेगा, हो सकता है दाल रहे तो उसके साथ कुछ ना कुछ रहेगा, बस फ्राइड राइस, ठीक है, रोटी नहीं रहता उस दिन। फिर संडे को, संडे को क्या रहता है, वीडियोस नहीं है इसकी मेरे पास, फोटोज़ नहीं है, बट बता रहा हूँ जैसे मैंने फोटोज़ दिखाए उसकी फ़ोटोज़ असल में बिकॉज सैटरडे संडे को अक्सर कभी किसी दोस्त के घर खाना हो गया, किसी वैसे दोस्त हमारे फ्लैट्स में भी रहते हैं तो उनके घर खाना हो गया, या कुछ हो गया या कुछ हो गया, कोई कोई रीजंस की वजह से सैटरडे संडे अक्सर खाता नहीं हूँ, इस वजह से वीडियोज़ नहीं है। पहले खाते थे, कभी कभार होता है, और जिस दिन खा लेते हैं उस दिन फ़ोटो खींचना भूल जाते हैं, सॉरी फॉर दैट। तो बता देता हूँ, संडे की सुबह आपको दो ऑप्शंस रहते हैं। पहली चीज़, आपको सेवई का कुछ ये लोग बनाते हैं, मीठा नहीं रहता, नमकीन नहीं रहता है, सब्जी वब्जी डाल के नूडल्स टाइप का ही समझ सकते हो। और दूसरा ऑप्शन रहता है दैट इज़ पोहा, ठीक है। पोहा दो बार बनता है, पोहा नॉर्मल जैसे मैंने दिखाया वैसे ही सेम टू सेम पोहा बनता है। फिर संडे की दोपहर में मिलती है, दैट इज़ एक टाइम नॉन वेज रहता है, नॉन वेज और पनीर रहता है। वैसे मैं खाता नहीं हूँ तो मैं बता, मतलब टेस्ट वगैरह पता नहीं है नॉन वेज का, बट जो खाते हैं उनसे पूछा है नॉन वेज का टेस्ट सही रहता है, उन लोगों को सही लगा था, चिकन रहता है बेसिकली। एंड एक पुलाव रहेगा, दैट इज़ वो राइस का टेस्ट भी सही रहता है। उस दिन पराठे रहते हैं, और दोपहर के समय जो वेजिटेरियंस जैसे हम, हमारे लिए पनीर रहता है, पनीर की टेस्ट भी अच्छा रहता है, मटर पनीर रहता है, बहुत सही, लाइक टेस्ट मेरे को सही लगा, बहुत ज़्यादा बड़ाई नहीं कर रहा हूँ, सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कुछ, आपको एक्सपीरियंस अपना बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, फिर रात में नॉर्मल जो पीले कलर के, येलो कलर के, उसमें प्याज व्याज डाल के लोग डोसा टाइप का बनाते हैं। आ, मेरे को उसका नाम नहीं पता, बट डोसा टाइप का रहता है, स्टफ़ नहीं रहता है, नॉर्मल जैसे उसका टेस्ट बहुत सही लगता है, वो मैं हल्का भी रहता है रात में, और वो खा के उसके साथ चटनी रहती है, ठीक है, नॉर्मल। आपको ज़्यादातर यहाँ पे साउथ इंडियन हो सकता है मिले, बट इस pg में मैंने देखा कि नॉर्थ नॉर्थ इंडियन भी दिया जाता है, दैट इज़ पराठा सब्जी हो गई, उसके बाद पूड़ी सब्जी हो गई, उसके बाद नॉर्मल चावल हो गए, राजमा हो गया, वो हो गया, ठीक है। तो ये पूरी वीडियो थी जो मैंने बना ली, और आपको हो सकता है सही लगी, हो सकता है नहीं सही लगी, अपने comment ज़रूर बताना, और प्लीज़ यार सपोर्ट करना ऐसे वीडियोस को, ऐसी वीडियोस आगे भी आपको मिलेंगे। हो सकता है लेट हूँ, sorry for that, but I am trying my best to be regular on this particular channel, ठीक है। तो ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, और मैंने अपना एक्सपीरियंस एक कंक्लूजन बताता हूँ, that is what is my conclusion कि पहली चीज़ तो जैसे मैं यहाँ पे एक माराथली pg था उसका उसमें रहा था, उसके बाद कई पी मेरे दोस्त थे जो थोड़े नॉर्मल सस्ते पीजीज में रहते हैं, जिन जिनका रूम रेंट पाँच हज़ार, साढ़े चार हज़ार, छः हज़ार ऐसे था, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सपीरियंस अगर मैं बताऊँ तो वहाँ पे देखो आपको ना, देखो अगर पाँच हज़ार वाले रूम में रह रहे हो यहाँ पे, यहाँ थोड़े कॉस्टली हैं रूम्स, वो चीज़ पहले बता देता हूँ। लाइक अगर आप पाँच हज़ार वाले रूम में रह रहे हो, ठीक है, पहली चीज़ तो लाइट्स वगैरह की दिक्कत होती हैं, ठीक है, उनके वहाँ लाइट वगैरह चली जाती थी या कुछ प्रॉब्लम हो जाती थी, खाना वगैरह नहीं सही रहता था, हाँ ठीक है, तो वो परेशानी आपको झेलनी पड़ेगी। वो आपका ना देखो अगर आप नॉर्मल सोच रहे हो कि हाँ ऐसे ही pg में रह लेते हैं एकदम नॉर्मल से, ठीक है, मतलब ठीक ठीक ठाक रहे, रूम उतना बढ़िया नहीं चाहिए, बट जो खाने का रहता है ना, खाना मैं बताता हूँ, रूम का जो मेरा एम्बियंस, जैसे मैंने पूरे वीडियो बनाई हुई है अपने पूरे pg की, तो यहाँ पे और भी और भी pg जैसे हैं, ऐसा नहीं है कि हाँ एक ही है, आपको खोजना पड़ेगा, थोड़ा एक्सप्लोर करना पड़ेगा। तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो, एक दो पीजीज मैं जानता हूँ इस एरिया में जो इसी टाइप के हैं, ठीक है, उनके रूम रेंट भी हो सकता है कम हो, हो सकता है ज़्यादा हो, तो वो डिपेंड करेगा। But personally I will suggest this PG. यहाँ पे अगर Bellandur में आप रह रहे हो, Green Glen Layout में बेसिकली, तो आप यहाँ आ सकते हो। uh, और मैंने पिछली वीडियो में जो मेरा uh, हवेली pg का लाइक पूरा टूर था, उसमें मैंने सारा लाइक लिंक वगैरह दे दिया, और मेरे को कोई ओनर पैसे नहीं दे रहा है, कोई पैसे नहीं, मेरे रूम में रूम रेंट में भी कोई कमी नहीं है, वही सेम रूम रेंट में देता हूँ सिंगल का जो है, तो वही चीज़ है। और अभी रूम रेंट्स भी बढ़ने वाले हैं, तो वो चीज़ आप लोग देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। कंक्लूजन यही है कि हो सकता है देखो खर्चा आपका बराबर लग जाता है, अगर आप ढंग का pg रहते हो, ढंग का खाना रहता है, तो आप बाहर से ज़्यादा नहीं खाओगे, ठीक है, तो आपका पैसे बचेंगे। और अगर आपका ढंग का pg नहीं है तो आप बाहर से खाओगे, थोड़ा थोड़ा लग करके ना वही रूम रेंट पड़ जाता है, ठीक है, जो अकेले का है दस हज़ार बारह हज़ार, वही सेम पंद्रह हज़ार, ठीक है, वो पड़ जाते हैं अपने अपने आ, उसके ऊपर है, प्रेफरेंस के ऊपर। सो यही चीज़ें थी। और खाने पीने सही रहता है ना तो दिन सही रहता है, चीज़ें सही होती हैं, तो यही चीज़ें थी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी इस चैनल पर। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, नीचे आके comment करना। अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हो ना तो प्लीज़ यार comment करके बताना कि हाँ हमने लास्ट तक वीडियो देखी, I watch this video till the end and I like it. Like कर रहे हो तभी देख रहे होगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी इन्फॉर्मेशन ऐसी चीज़ें मिलती रहेंगी। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।